यूपी board exam 2023 में बायोलॉजी के प्रैक्टिकल में chart में क्या बनाएं, चलिए देखते हैं कि क्या क्या बना सकते हैं, क्या क्या बनाएं तो ठीक रहेगा। तो देखिए chart में पहली बात तो आप आवृतबीजी पुष्प की संरचना का चित्रीय निरूपण कर सकते हैं। इस तरह से आप चित्र बना सकते हैं। एक chart पर बड़ा सा चित्र बनाइएगा और उसके चाहे तो आप नाम भी कुछ खास खास लिख दीजिए, कुछ ना लिखिए। जो chart बनाएंगे उसके बारे में सारा कुछ आपको याद होना चाहिए। दूसरा है परिपक्व परागकोश की अनुप्रस्थ काट का चित्र। तो ये परागकोश की अनुप्रस्थ काट का चित्र दिखाया गया है, इसको भी आप बना सकते हैं। बड़ा सा बढ़िया सा हर एक कोशिका को सही से बनाएंगे, नामांकन कर देंगे और नामांकन हमेशा बाईं ओर ही करिएगा। अगर आप नामांकन ना भी करें तब भी चल जाएगा, ताकि आपसे जो एग्जामिनर पूछे तो उस chart से ही आपसे पूछ ले। तो ये दो चित्र हो गए हैं। अगला चित्र देखिए, आप एक पुष्प में निषेचन क्रिया को दर्शाते हुए लंब काट का चित्र बनाना है, यानी पुष्प के लंब काट का चित्र आप बना सकते हैं निषेचन क्रिया को दर्शाते हुए। फिर अगर ये आप नहीं बनाना चाहते हैं तो देखिए प्रारूपिक बीजांड की लंब काट का या लंबवत सेक्शन आप बना सकते हैं और इसके भ्रूणकोश को बगल में दिखा सकते हैं और इसके सभी केंद्रकों या न्यूक्लियाई के नाम भी आप लिख दीजिएगा। और जो chart बनाएंगे उसके बारे में आपको अच्छे से याद होना चाहिए। इसके बाद पांचवा चित्र है एड्स वायरस का। आप चाहें तो एड्स वायरस का भी चित्र बना सकते हैं। देखिए जितने भी चित्र मैंने लिया हुआ है ये सभी आपके कोर्स से हैं, तो ये आपके थ्योरी में भी पूछे जा सकते हैं, तो वहीं से लिया गया है। तो एड्स वायरस का बढ़िया सा चित्र बना दीजिए और उसके बारे में पूरी जानकारी आपको अच्छे से आनी चाहिए। यदि आप वो नहीं बनाते हैं तो प्लाज्मोडियम का जीवन चक्र बना सकते हैं। देखिए प्लाज्मोडियम का जीवन चक्र भी बड़ा सा पूरे में आप बना सकते हैं। देखिए सातवां चित्र है स्त्री के जनन तंत्र का। आप चाहें तो स्त्री के जनन तंत्र का चित्र बना सकते हैं, उसका नामांकन कर सकते हैं। नामांकन ना भी करेंगे तो चल जाएगा। चित्र बढ़िया होना चाहिए, सुंदर होना चाहिए। स्केच पेन का भी आप प्रयोग कर सकते हैं उसमें, या कलर्ड पेंसिल का प्रयोग कर सकते हैं। और जो आप चित्र बनाएंगे उसके बारे में अच्छे से आपको जानकारी होनी चाहिए। फिर देखिए ये वृषण की अनुप्रस्थ काट का चित्र है, आप चाहे तो ये बना सकते हैं, आप चाहें तो साठ लेते चलें। तो वृषण की अनुप्रस्थ काट का इस तरह से चित्र बढ़िया से बना देंगे और इसके बारे में पूरी जानकारी आपको होनी चाहिए। अपरा का भी चित्र आप बना सकते हैं। ये अपरा या प्लेसेंटा का चित्र यहाँ पर दिखाया गया है। जो भी चित्र आप बनाएंगे उसके बारे में आपको अच्छे से जानकारी होनी चाहिए। अगर आप अपरा का चित्र नहीं बनाते हैं तो स्तनधारी के अंडाशय की अनुप्रस्थ काट का चित्र बना सकते हैं। ये ओवरी की अनुप्रस्थ काट का चित्र है। यदि आप उनमें से कोई चित्र नहीं बनाना चाहते हैं तो देखिए ये चित्र बना सकते हैं, संक्रामक रोगों के संचरण की विभिन्न विधियां। तो ये सभी फिगर आप बना दीजिए एक chart में पूरा, और इनके बारे में यानी संक्रामक रोगों के बारे में पूरी जानकारी आपको अच्छे से होनी भी चाहिए।
फिर अगला चित्र है एस सी I D रोग के उपचार की विधि, जीन चिकित्सा वाला ये चित्र है, इसको भी आप चाहें तो बना सकते हैं, लेकिन जीन चिकित्सा के बारे में पूरी जानकारी आपको होनी चाहिए। फिर देखिए डीएनए का प्रतिरक्षी अणु है, आप चाहें तो इस प्रतिरक्षी अणु का भी चित्र बना सकते हैं। आप चाहें तो न्यूक्लियोसोम का भी चित्र बना सकते हैं, लेकिन जो भी चित्र बनाएंगे उसके बारे में संपूर्ण जानकारी अच्छे से याद होनी चाहिए। फिर देखिए मेंडल के द्विसंकर संकरण का चित्र है, यानी कि ये चेकर बोर्ड बनाया गया है यहाँ पर द्विसंकर संकरण का। आप चाहें तो ये पूरा चेकर बोर्ड द्विसंकर संकरण का या एक संकर संकरण का चेकर बोर्ड chart पर बना सकते हैं। देखिए अगला चित्र है मानव में निषेचन क्रिया का चित्रण, यानी निषेचन क्रिया को दर्शाता हुआ चित्र आप चाहें तो बना सकते हैं। इंपॉर्टेंट भी है थ्योरी के लिए, इसको बना लेंगे तो अच्छा रहेगा, इसके बारे में भी याद हो जाएगा आपको। फिर देखिए अगला, आप चाहें तो ये वाला बना लें या फिर दोनों को बना सकते हैं, इन दोनों को। तो ये शुक्राणु यानी स्पर्म, मनुष्य के शुक्राणु का चित्र है, बनाकर उसके बारे में पूरी जानकारी आपको होनी चाहिए। फिर देखिए ये अगला चित्र है वहित मल के क्रमिक उपचार की तकनीक का चित्रीय निरूपण। वहित मल का उपचार बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है, बहुत बार आता है, तो आप chart में भी इसको बना सकते हैं और इसके बारे में अच्छे से तैयार कर लीजिए, एग्जामिनर इसे पूछ सकता है। अगर ये नहीं बनाना चाहते हैं तो विलोडक बायोरिएक्टर भी आप बना सकते हैं। देखिए इसमें पहला वाला साधारण विलोडक हाउस रिएक्टर बायोरिएक्टर है और दूसरा वाला दंड विलोडक हाउस बायोरिएक्टर है। आप चाहें तो दोनों बना सकते हैं। देखिए बायोगैस तो आपके कोर्स में अभी हटा हुआ है फिलहाल, अगर आप बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं बायोगैस संयंत्र का चित्र, लेकिन इसके बारे में भी आपको जानकारी अच्छे से होनी चाहिए। फिर अगला चित्र है एचआईवी वायरस के जीवन चक्र का, यानी life cycle of HIV virus कैसे है, तो इसको भी बना सकते हैं। फिर देखिए मनुष्य में लिंग निर्धारण का चित्र है, आप चाहें तो मनुष्य में लिंग निर्धारण का चित्र भी बना सकते हैं, लेकिन इसके बारे में भी जानकारी आपको अच्छे से होनी चाहिए। और फिर अगला चित्र है मानव जीनोम प्रोजेक्ट का, ये मानव जीनोम प्रोजेक्ट का चित्र है, बहुत बढ़िया इस पर प्रोजेक्ट आप बना सकते हैं, chart को बना सकते हैं।